और अब ठाकरे परिवार की टीस की बात करते हैं। बिना शिवसेना के नाम और तीर कमान के रहते हुए अब ठाकरे परिवार को पूरे 24 घंटे हो चुके हैं। विरासत जब कांपती है, हिलती है, टूटती है, गिरती है तो इसे भूकंप की तर्ज पर किसी रिक्टर स्केल पर नहीं नापा जा सकता। सिर्फ बदलाव के कंपनों को देखा और महसूस किया जा सकता है। शिवसेना का नाम और तीर कमान छिन जाने के 24 घंटे बाद आपको यह समझना चाहिए कि ठाकरे परिवार के लिए क्या बदल गया है। ठाकरे परिवार पर चुनाव आयोग के इस फैसले का असर भी समझिए। अब एकनाथ शिंदे शिवसेना के अध्यक्ष हैं। शिवसेना का तीर कमान वाला चुनाव चिन्ह एकनाथ शिंदे गुट इस्तेमाल करेगा। आने वाले बीएमसी चुनाव में एकनाथ शिंदे गुट तीर कमान के साथ मैदान में होगा। विधानसभा में एकनाथ शिंदे की ओर से जारी व्हिप आदित्य ठाकरे को अब मानना होगा। व्हिप नहीं मानने से विधानसभा की सदस्यता उनकी जा सकती है। लोकसभा और राज्यसभा में भी एकनाथ शिंदे ही नेता तय करेंगे। ये तो अधिकारों की बात थी, लेकिन संस्था और संस्था की संपत्ति पर भी अब एकनाथ शिंदे का फैसला लागू होगा। यानी चुनाव आयोग का फैसला लागू हुआ तो शिवसेना की सभी संपत्तियों से उद्धव ठाकरे को हाथ धोना पड़ेगा। एडीआर के आंकड़ों के मुताबिक 2019-20 में शिवसेना के पास 148 करोड़ 46 लाख की एफडी और 186 करोड़ की अचल संपत्ति थी। अब एकनाथ शिंदे द्वारा नियुक्त कोषाध्यक्ष इन संपत्तियों की देखभाल करेंगे। मुंबई समेत महाराष्ट्र में 82 जगहों पर शिवसेना के दफ्तर हैं। ये सब उद्धव से छिन सकते हैं। शिवसेना के अखबार सामना, मार्मिक और दोपहर का सामना अब एकनाथ शिंदे के अधिकार में होगा। छात्र संगठन भारतीय विद्यार्थी सेना एकनाथ शिंदे के नेतृत्व में काम करेगी। युवा सेना और शिवसेना महिला अघाड़ी को भी एकनाथ शिंदे ही कमांड करेंगे। यानी अब उद्धव ठाकरे की समस्या ज्यादा बड़ी है। उनके पास ना शिवसेना का नाम है ना शिवसेना का निशान। एक बात और जो ज्यादातर लोगों के ध्यान में नहीं गई होगी वो ये कि जब इस पूरे मामले में कोर्ट और चुनाव आयोग में चर्चा हो रही थी तो उद्धव ठाकरे कहते थे कि शिवसेना का संविधान ये कहता है, शिवसेना का संविधान वो कहता है। कल चुनाव आयोग ने शिवसेना के संविधान पर बड़ी बात कह दी। चुनाव आयोग ने कहा कि शिवसेना का मौजूदा संविधान अलोकतांत्रिक है। उद्धव गुट ने बिना चुनाव कराए अपनी मंडली के लोगों को अलोकतांत्रिक रूप से पदाधिकारी नियुक्त करने के लिए इसे बिगाड़ा। शिवसेना के मूल संविधान में अलोकतांत्रिक तरीकों को गुपचुप तरीके से वापस लाया गया, जिससे पार्टी निजी जागीर के समान हो गई। चुनाव आयोग ने जैसे ही यह फैसला दिया तो दोनों तरफ से हरकतें हुई। एकनाथ शिंदे खुश हुए और स्वाभाविक रूप से उद्धव ठाकरे दुखी हुए और ठाकरे परिवार की टीस बढ़ती चली गई। उद्धव ठाकरे ने आरोप लगाया कि देश में लोकतंत्र खत्म हो गया है, चुनाव आयोग का फैसला लोकतंत्र के लिए घातक है।
एकनाथ शिंदे ने कहा कि यह लोकतंत्र की जीत है, बाला साहेब ठाकरे के विचारों की जीत है। उद्धव ठाकरे ने यह भी कहा कि पार्टी किसकी है, अगर ये चुने हुए प्रतिनिधि तय करेंगे तो संगठन का क्या मतलब रह जाएगा। इस पर एकनाथ शिंदे ने जवाब दिया कि ये कार्यकर्ताओं, सांसदों, विधायकों, जनप्रतिनिधियों और लाखों शिव सैनिकों की जीत है। एक बार दोनों पक्षों को सुन लीजिए, फिर आगे की बात करेंगे और सत्ता की कुंजी खोलकर उद्धव और आदित्य ठाकरे का फ्यूचर देखेंगे।
प्रजातंत्र तो देश में रहा नहीं, सिर्फ विधायक और सांसदों के ऊपर पार्टी किसके पास है ये तय उन्होंने किया, तो ये अन्याय है। फिर इतने दिनों तक हमें क्यों ये सब एक्सरसाइज करवाया? पार्टी तो मेरे साथ है, आम जनता तो मेरे साथ है, और इसलिए मैंने कहा कि लगातार मैं चुनौती देते आया कि हिम्मत है तो सामने आ जाओ, मैदान में आ जाओ।
लोकशाही का विजय है। हिंदू हृदय सम्राट बाला साहेब ठाकरे जी, धर्मवीर आनंद दिघे जी, इनके विचारों का विजय है। और मेरे साथ मैंने जो भूमिका ली उसके साथ जो 50 विधायक और 13 सांसद, हजारों लाखों कार्यकर्ता, पदाधिकारी, शिवसैनिक, ये इनका विजय है।